जब आप किसी बैंक या एनबीएफसी के माध्यम से लोन लेने के लिए जाते हैं तो वहां पे आपकी जो है जानकारी चेक की जाती है, यानी आवेदक का जो भी जानकारी होता है वो वहाँ पे चेक किया जाता है, जिसमें कि आपका सबसे इम्पोर्टेंट होता है उसमें सिविल स्कोर। आपका सिविल स्कोर कितना है, तो उसमें सबसे पहले आपका इम्पोर्टेंट होता है आपका जो भी चेक किया जाता है, सबसे पहले आपका यहाँ पे सिविल स्कोर ही चेक किया जाता है। सिविल स्कोर जो है आपकी सिविल रिपोर्ट का एक प्रमुख हिस्सा होता है। सिविल रिपोर्ट में आपके ऋण के संबंधित आपके सभी लेन देन का विवरण उसमें आपका यहाँ पे रहता है, यानी आपने जितना भी लोन लिया होगा, जितने भी नाम पे अपने क्रेडिट कार्ड वगैरह जितना भी लिया होगा, सारा कुछ यहाँ पे अपडेट जो उसका सिविल रिपोर्ट में आपका रहता है। अगर आप कम ब्याज रेट पे आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ लोन चाहिए तो उसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट रहता है कि आपका सिविल स्कोर। अगर आपका सिविल स्कोर अच्छा है, ठीक है, यानी आपका सिविल स्कोर जो है अच्छा है, तो आपको यहाँ पे सबसे कम ब्याज रेट पे आपको यहाँ पे अच्छा खासा लोन मिल जाएगा, जिसमें कि आपको ज़्यादा कुछ ब्याज देना भी नहीं पड़ सकता है। तो आपका यहाँ पे सिविल स्कोर यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट करता है लोन लेने के लिए या तो क्रेडिट कार्ड लेने के लिए। जो भी आप ले रहे हैं लोन या क्रेडिट कार्ड, उसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट रहता है आपका सिविल स्कोर। आपका सिविल स्कोर अगर अच्छा है तो आपका यहाँ पे कोई भी बैंक आपको यहाँ पे कम ब्याज रेट पे आपको यहाँ पे ज़्यादा राशि दे सकता है। ऐसे में लोग जब कभी लोन लेने के लिए सोचते हैं या तो क्रेडिट कार्ड लेने के लिए सोचते हैं तो उसमें सबसे पहले जो है अपना यहाँ पे सिविल स्कोर चेक कर लेता है कि उसका सिविल स्कोर कितना है, मुझे लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे लोन लेने से पहले या तो क्रेडिट कार्ड लेने से पहले वो अपना सिविल स्कोर जरूर चेक करता है। वही अगर उनका सिविल स्कोर खराब रहता है तो वो अपना सिविल स्कोर जो है बार बार अपना महीने में जो है बार बार चेक करते रहता है। ऐसे में क्या आप भी यहाँ पे अपना सिविल स्कोर जो है बार बार चेक करते हैं? अगर आप बार बार अपना सिविल स्कोर चेक करते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप जो सिविल स्कोर अपना बार बार चेक करने से इसमें सिविल पे क्या इम्पेक्ट पड़ता है और आपको यहाँ पे बार बार चेक करने पे यहाँ पे कुछ सिविल पे यहाँ पे जो नुकसान होगा क्या होगा, आपको सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बस आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है, ठीक है। अगर आप इसी तरह से वीडियो और देखना चाहते हैं तो नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटा प्रेस कर लेना है, ताकि आपको आगे भी इस प्रकार की डेली आपको वीडियो मिलती रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा सिबिल यानी credit information bureau of India limited, Equifax, Experian, C R I F और यहाँ पे जो है हाई मार्क क्रेडिट ब्यूरो को ही क्रेडिट स्कोर बनाने का यहाँ पे लाइसेंस दिया गया है। भारत में 2004 में पहली बार क्रेडिट ब्यूरो की सेवा यहाँ पे शुरू किया गया था। वही हम बात करें तो क्रेडिट रिपोर्ट तैयार करने वाली कंपनी आपका यहाँ पे तीन अंकों में आपका सिविल यहाँ पे दर्शाता है, जो कि 300 से लेकर 900 के बीच में होता है। जो कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी आपका पूरा प्रोफाइल का आकलन करने पे आपका यहाँ पे सिबिल स्कोर तैयार किया जाता है, यानी आपने कितना लोन लिया है, कितना क्रेडिट कार्ड लिया है, आपके नाम पे कितना लोन चल रहा है, सारा कुछ आपका यहाँ पे प्रोफाइल यहाँ पे चेक करने के बाद आपका यहाँ पे सिविल स्कोर यहाँ पे तैयार किया जाता है। ऐसे में जब कोई लेंडर आपका यहाँ पे सिविल स्कोर यहाँ पे चेक करता है, यानी 900 के नज़दीक रहता है, तो उसको यहाँ पे अच्छा सिविल स्कोर माना जाता है, यानी एक्सेलेंट माना जाता है। तो ऐसे में आप कैसे पता करेंगे कि आपका सिविल स्कोर जो है कितना है?
आपका यहाँ पे सिविल स्कोर अगर यानी 500 है तो वो फेयर में आता है, गुड में आता है या तो एक्सेलेंट में आता है। बस आपको बताऊंगा, बस आपको वीडियो का लाइक कर देना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे बताता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पे अगर आपका यहाँ पे सिविल स्कोर 300 से लेकर पाँच सौ उनासी के बीच में है तो आपका यहाँ पे सिविल स्कोर जो है पुअर माना जाएगा, यानी सबसे लो माना जाएगा, ठीक है। वही अगर 580 से लेकर छः सौ उनहत्तर के बीच में है तो आपका सिविल स्कोर जो है फेयर माना जाएगा। वही हम बात करें तो आपका सिविल स्कोर अगर 670 से लेकर सात सौ उनचालीस के बीच में है तो आपका सिविल स्कोर यहाँ पे गुड माना जाएगा। वही 740 से लेकर 799 के बीच में है तो आपका यहाँ पे सिविल स्कोर वेरी गुड माना जाएगा। ऐसे में अगर आपका सिविल स्कोर जो है सात सौ निन्यानवे से प्लस यानी 800 से लेकर 900 के बीच में है तो आपका यहाँ पे सिविल स्कोर जो पे एक्सेलेंट माना जाता है, यानी बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपका सिविल स्कोर जो है अगर 300 से लेकर पाँच सौ उनासी के बीच में तो आपका यहाँ पे सिविल स्कोर जो है पुअर माना जाएगा। वही पाँच सौ उनासी से लेकर छः सौ उनहत्तर के बीच में तो यहाँ पे आपका सिविल स्कोर जो है फेयर माना जाएगा। वही 670 से लेकर के सात सौ उनचालीस के बीच में है तो आपका सिविल स्कोर गुड। वही 740 से लेकर के सात सौ निन्यानवे के बीच में तो आपका यहाँ पे सिविल स्कोर वेरी गुड यानी बहुत ही अच्छा माना जाता है। वही 800 से प्लस लेकर 900 से के बीच में तो आपका सिविल स्कोर यहाँ पे बहुत ही अच्छा माना जाता है, यानी एक्सेलेंट माना जाता है, जिससे कि आपका यहाँ पे सिविल स्कोर अगर इसके बीच में है तो यहाँ पे आपको कोई भी बैंक आपको कम ब्याज रेट पे आपको यहाँ पे लोन मिल जाएगा, जिससे कि आपको यहाँ पे अच्छा खासा लोन अमाउंट भी मिल जाएगा। आपको यहाँ पे मैक्सिमम में जितना लोन होता है उतना मिल जाएगा, ठीक है। इसके लिए आपको यहाँ पे सिविल स्कोर जो है यानी सात साढ़े सात सौ से लेकर आपको 900 के बीच में रहना चाहिए। तो यहाँ पे हम बात करें कि बार बार सिविल स्कोर चेक करने पे क्या सिविल पे भी इम्पैक्ट पड़ता है, तो मैं बताऊँ तो आपको पड़ता है। तो इसको यहाँ पे सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये ध्यान रखना कि सिविल स्कोर यहाँ पे दो तरीके से यहाँ पे चेक करता है। तो जो सबसे पहला तरीका यहाँ पे उसको हम hard enquary बोलते हैं। जब कभी आपके पे लोन लेने के लिए जाते हैं या तो क्रेडिट कार्ड लेने के लिए जाते हैं, वहाँ पे आपका जब कोई लेंडर जैसे बैंक का कोई एनबीएफसी अधिकारी आपका सिविल रिपोर्ट चेक करता है तो वहाँ पे अगर आपका सिविल स्कोर जो है कम रहता है तो वहाँ पे आपका सारा कुछ निगेटिविटी यहाँ पे आ जाता है, जिसके बावजूद आपका यहाँ पे लोन रिजेक्ट होता है, जिससे कि आपका यहाँ पे सिविल पे काफ़ी गहरा इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। जिसके लिए आपका यहाँ पे सिविल का कुछ भी पॉइंट यहाँ पे कम हो जाता है। यानी कि मान लीजिए आपका सिविल स्कोर 700 है, अगर आपका यहाँ पे लोन वगैरह रिजेक्ट हो जाता है तो वहाँ पे आपको कुछ पॉइंट कम हो जाएगा। यानी जब आपका यहाँ पे कोई लेंडर जिससे बैंक का कोई एनबीएफसी अधिकारी यहाँ पे चेक करता है तो जिसे हम hard enquary बोलते हैं। इसमें आपको ये भी ध्यान रखना कि बार बार आपको यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई नहीं करना, इससे भी आपका यहाँ पे सिविल स्कोर पे काफ़ी गहरा इंपैक्ट पड़ता है। यानी आप जो है बार बार लोन अप्लाई कर रहे हैं बैंक में जा करके, बार बार आपका यहाँ पे जब कोई बैंक का लेंडर या तो कोई भी एनबीएफसी अधिकारी यहाँ पे बार बार आपका यहाँ पे सिबिल रिपोर्ट चेक कर रहा है और जिसके बावजूद आपका यहाँ पे लोन रिजेक्ट हो रहा है, अगर आप यहाँ पे बार बार लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, बार बार क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो इससे भी आपका यहाँ पे सिविल स्कोर काफ़ी गहरा इंपैक्ट पड़ता है, जो कि ये भी आपको यहाँ पे hard enquary में भी आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा होता है कि soft enquary. अगर आप यहाँ पे hard enquary में बार बार आप यहाँ पे सिविल को चेक कराएंगे तो इसमें आपका यहाँ पे सिविल पे यहाँ पे जो है सिविल स्कोर कम होगा।
और soft enquary में होता है कि वो अपने हिसाब यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे पैसा बाजार डॉट कॉम पे या तो यहाँ पे पेटीएम अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से जो है पेटीएम एप्लीकेशन से चेक कर सकते हैं। और भी यहाँ पे बहुत सारे वेबसाइट है जिससे कि आप यहाँ पे फ्री में अपना सिविल स्कोर चेक कर सकते हैं। अगर आप इन सब ऐप की मदद से या तो इन सब वेबसाइट की मदद से आप सिविल स्कोर चेक करते हैं, जिसे हम soft enquary कहते हैं, जो कि आप यहाँ पे कहीं भी लोन लेने के लिए जाते हैं या तो क्रेडिट कार्ड लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे आपको जो है सिविल स्कोर चेक करके ही जाना है। आपका सिविल स्कोर आपको अच्छा लगे यानी आपको लगे कि आपको यहाँ पे लोन मिल सकता है तो भी आपको यहाँ पे बैंक में जाना है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे लगे कि आपको यहाँ पे लोन नहीं मिल सकता है तो आपको यहाँ पे बैंक में नहीं जाना, क्योंकि जब वहाँ पे बैंक वाला चेक करेगा तो आपको यहाँ पे सिबिल पे काफ़ी गहरा इम्पैक्ट पड़ सकता है। अगर आप यहाँ पे इसको यहाँ पे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से, जैसे कि आप कोई वेबसाइट या तो एप्लीकेशन की मदद से चेक कर रहे हैं, तो इसे हम soft enquary कहते हैं, जो कि आप यहाँ पे बार बार चेक कर रहे हैं तो इसमें कोई भी असर नहीं पड़ता आपके सिविल पे, ठीक है। तो ये दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अगर आप अपने मोबाइल से चेक करें तो इसे हम soft enquary कहते हैं। वही यहाँ पे जब कोई लेंडर या तो एन बी एफ सी यहाँ पे आपका सिविल स्कोर चेक करता है तो यहाँ पे आपका सिविल स्कोर यहाँ पे लो रहने के बावजूद बार बार सिविल स्कोर चेक करने पे आपका यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गहरा इंपैक्ट पड़ता है आपके सिविल पे। तो आपको ये दो बात आपको ध्यान रखना है। ऐसे में आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से, अपने वेबसाइट के माध्यम से आप अपना सिविल स्कोर को बार बार चेक कर सकते हैं, इसमें आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना है, ठीक है। साथ ही साथ आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन है मुझे इंस्टा पे फॉलो करके वहाँ से पूछ सकते हैं। और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।